सभी श्रोताओं को संध्या का नमस्कार और हाथ जोड़कर प्रणाम। आज मैं बात करूंगा महान संत गुरु रविदास महाराज जी के बारे में, जिन्हें अक्सर महान संत, समाज सुधारक और भक्त के रूप में जाना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गुरु रविदास महाराज एक वैज्ञानिक भी थे? जी हाँ, उनका ज्ञान केवल आध्यात्मिक और सामाजिक स्तर पर ही सीमित नहीं था, बल्कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी उनके विचारों में स्पष्ट दिखाई देता है। महान संत गुरु रविदास जी महाराज ने हमेशा सत्य, ज्ञान और तर्क को महत्व दिया। उनका मानना था कि कोई भी कार्य बिना सोच विचार और समझ के नहीं करना चाहिए। ये उनके वैज्ञानिक दृष्टिकोण का एक प्रमुख पहलू था। वे मानते थे कि हर चीज का आधार सत्य पर होना चाहिए, चाहे वो भौतिक या आध्यात्मिक। उन्होंने अपने जीवन काल में ऐसी शिक्षाएं दी जो आज भी वैज्ञानिक रूप से महत्वपूर्ण हैं। उदाहरण के लिए उन्होंने मन चंगा तो कटौती में गंगा का संदेश दिया। इसका गहरा वैज्ञानिक और मानसिक स्वास्थ्य से संबंध है। इसका अर्थ है कि अगर हमारा मन साफ और शांत है तो हमारे चारों ओर की दुनिया भी स्वच्छ और सुखदाई हो जाती है। आज के मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ भी मानते हैं कि एक स्वस्थ मानसिक स्थिति इंसान के पूरे जीवन को प्रभावित करती है। महान संत गुरु रविदास जी महाराज ने सामाजिक एकता और भाईचारे का संदेश दिया। उनका कहना था कि सभी मनुष्य एक समान हैं और किसी में भी कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। ये विचार न केवल धार्मिक थे बल्कि सामाजिक विज्ञान के दृष्टिकोण से भी गहरे थे। उन्होंने उस समय की सामाजिक व्यवस्था को चुनौती दी जो मानवता के खिलाफ थी। इसका ये निष्कर्ष है कि महान संत गुरु रविदास जी महाराज एक संत नहीं थे बल्कि एक महान वैज्ञानिक भी थे, जिन्होंने सामाजिक, मानसिक वैज्ञानिकता को अपने विचारों में शामिल किया। उनका जीवन और शिक्षाएं हमें सिखाती हैं कि सच्चाई, ज्ञान और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही समाज और व्यक्ति का कल्याण हो सकता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। और अगर अभी आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल सुबह पाँच बजे मिलूंगा ऐसे ही एक प्रेरणादायक शिक्षा या कहानी के साथ। तब तक जय गुरु रविदास जी महाराज, जय भीम। शुभ रात्रि दोस्तों।